अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, वेलकम स्टूडेंट्स वंस अगेन। तो हम कंटिन्यू करते हैं लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल को। पहले लेक्चर में मैंने आपको डेफिनेशन दी थी linear equation in two variable क्या होती है। एक्चुअली एक ऐसी इक्वेशन होती है जिसमें दो वेरिएबल होंगे आपके पास, यूजुअली हम एक्स एंड वाई लेंगे और दोनों दोनों के पावर जो होंगे एक्स एंड वाई के वो वन होंगे। इसी वजह से हम इसको लीनियर इक्वेशन इन टू वो लीनियर बोलते हैं। लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, दो दो वेरिएबल होंगे, ठीक है। और आज के जो लेक्चर में हम पढ़ेंगे geometrical representation of a linear equation, या हम इस तरह कह सकते हैं अगर हम इस ग्राफ लीनियर इक्वेशन का ग्राफ डालेंगे तो भाई क्या आएगा हमारे पास, कौन सी फिगर आएगी, ठीक है। तो <clears throat> ये जान यहाँ से मैंने कुछ ग्राफ्स भी ड्रा किए हैं, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो लीनियर इक्वेशन को हम ग्राफिकली अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे और फिर आगे आएंगे हम सॉल्यूशन, ठीक है। सॉल्यूशन क्या होता है linear equation in one variable का, कैसे निकालते हैं इसको, ग्राफ कैसे ड्रा करेंगे वो मैं बताऊंगा आपको। तो पहले मैं बताऊंगा आपको linear equation in one two variable actually होती क्या है ग्राफिकली, ठीक है। तो जल्दी से आते हैं, ठीक है। लीनियर इक्वेशन जैसे कि मैंने ज्योमेट्रिकली जब हम इसका ग्राफ डालेंगे लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल का, ये स्टैंडर्ड लीनियर इक्वेशन है टू वेरिएबल में, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन है x plus b y plus c, you have to remember this always. मैं इसको एज्यूम करूंगा इसी फॉर्म में, ठीक है। Represents a straight line, so this is the point. एक लीनियर इक्वेशन क्या होती है, it is a linear equation in two variable, बात हो रही है दो वेरिएबल्स की, ठीक है। अगर मैं कहीं कहीं पे भूल जाऊंगा लीनियर इक्वेशन दो वेरिएबल भूल जाएंगे तो यू एज्यूम दैट ये लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल है। तो लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल जो होती है वो ग्राफिकली एक स्ट्रेट लाइन आती है, ठीक है। तो इसके डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स मैंने बताया आपको यहाँ पे। तो लीनियर इक्वेशन जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो ग्राफ पे, मैंने लीनियर इक्वेशन के कुछ ग्राफ्स डाले हैं यहाँ पे। तो पहले मैं इसको एडजस्ट करता हूँ। ये देखो यहाँ से मैंने लिखा है लीनियर इक्वेशन एक स्ट्रेट लाइन होती है और एक ग्राफ मैंने यहाँ पे इस स्ट्रेट लाइन का डाल दिया, a x plus b y plus c is equal to zero यहाँ पे लिखा मैंने। ये एक लाइन ड्रा की, दूसरी लाइन मैंने यहाँ से ड्रा कर दी, ये भी एक और लाइन है, ठीक है भाई। नीचे एक और लाइन है, रेड कलर से बनाई है मैंने, और ये दो वर्टिक्स परपेंडिकुलरली लाइन्स है यहाँ पे, इनके स्पेशल नेम होते हैं, ठीक है। तो ये मैं नीचे दिखाऊंगा आपको कैसे बनाते हैं, कैसे ग्राफ ड्रा करेंगे। तो मैं आपको यही बात बताऊंगा भाई, आज के बाद आप ये याद रख लेना, linear equation in two variable एक स्ट्रेट लाइन होती है जब हम इसका ग्राफ ड्रा करेंगे प्लेन पे, ठीक है। ये टू डायमेंशनल होती है क्योंकि इसमें दो वेरिएबल आते हैं तो दो डायमेंशन होंगे इसके, तो इसलिए वज, इसी वजह से हम इसको प्लेन पे ड्रा करते हैं, ठीक है।
What is plane? Plane is anything like आपका ब्लैक बोर्ड हो गया, आपका पेज हो गया, आ, किसी ज़मीन के सरफेस पे आप ड्रा करोगे तो उसमें खाली दो डायमेंशन होते हैं, X and Y, length and breadth बोलते हैं उसको, ठीक है। तो स्पेस की बात नहीं हो रही है, that is something different. Space में जो वो फिगर्स हम ड्रा करेंगे उनको बोलते हैं सॉलिड फिगर्स, वो डिफरेंट कंसेप्ट है फिलहाल। चलो मैं यहाँ से आपको बताने की कोशिश करूँगा। देखो लेट्स टेक दिस लाइन, पहले मैं एक एक करके सबको बताऊंगा। <clears throat> ये ये एक लाइन वर्टिकल लाइन मैंने ड्रा की यहाँ से, <clears throat> ठीक है माय डियर स्टूडेंट्स। ये एक और वर्टिकल लाइन मैंने ड्रा की यहाँ से, ठीक है। इस लाइन को बोलते हैं जो मैंने वर्टिकल लाइन ड्रा कर ली यहाँ पे, ये जो है इसको ऑरिजिन बोलते हैं। पहले देखो इसी को डिफाइन करते हैं जीरो कामा जीरो, इसको बोलते हैं इनिशियल पोजीशन, या हम यूजुअली कैपिटल ओ से इसको डिनोट करते हैं। ये स्टार्टिंग पॉइंट होता है, इसको ऑरिजिन बोलते हैं, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल वाली लाइन जो है इसको एक्स एक्सिस बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं डैश लूंगा, डैश के साइड नेगेटिव वैल्यूज आते हैं और यहाँ पे इस साइड पॉजिटिव वैल्यू होंगे एक्स एक्सिस के, ठीक है। तो ये इस पे कौन से वैल्यूज लिखेंगे हम, कोई भी रियल नंबर वन टू थ्री minus one zero वगैरह। तो ये वाई एक्सिस है वर्टिकल लाइन, ये इसको परपेंडिकुलर होती है, यहाँ पे 90 डिग्री बनना चाहिए, परपेंडिकुलर वर्टिकल होती है। और यहाँ पे मैं इसको डैश लूँगा यहाँ से, तो इस साइड आपके नेगेटिव आएंगे वाई के वैल्यू, इस साइड आपको पॉजिटिव वैल्यू मिलेंगे वाई के, ठीक है। तो मैंने क्या बताया आपको, ये जो linear equation in two variable होती है माय डियर स्टूडेंट्स, तो देखो पहले चल चलो पहले इसी को एनालाइज करते हैं। तो हॉरिजॉन्टल लाइन होगी my dear students it's x axis, vertical line होगी वाई एक्सिस, ये स्टार्टिंग पॉइंट होता है, इसको बोलते हैं ऑरिजिन, ठीक है। तो ये जो एक्स एक्सिस है ये भी एक स्ट्रेट लाइन है, X axis is also straight line. तो अभी मैंने क्या बताया आपको, बोलेंगे सर ने बोला एनी लीनियर इक्वेशन, कोई भी स्ट्रेट लाइन हो वो एक लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल है, तो एक्स एक्सिस भी एक स्ट्रेट लाइन है, इसकी भी कोई इक्वेशन होगी। हाँ माय डियर स्टूडेंट्स, इसकी इक्वेशन होती है, ये आप याद रख लेना। एक्स एक्सिस की क्या इक्वेशन होती है my dear students, X axis की इक्वेशन होती है y is equal to zero, this the standard equation for x axis. और वाई एक्सिस की होती है x is equal to zero, ये वाई एक्सिस की है और ये एक्स एक्सिस की है, यू हैव टू रिमेंबर. क्यों लेते हैं y equal to zero x axis, क्योंकि देखो जब आप एक्स एक्सिस पे आओगे ना, एक्स एक्सिस पे जब आप कहीं पे भी पॉइंट लोगे, एक्स एक्सिस पे, मैं एक्स एक्सिस की बात कर रहा हूँ, एक्स एक्सिस पे आप कहीं पे पॉइंट ले लो तो उसमें वाई जीरो होता है, उसमें हम ना ऊपर जाते हैं ना नीचे जाते हैं। अगर हम वर्टिकली मूव करेंगे ना, वर्टिकली, वर्टिकली का मतलब होगा ऐसे मूव करेंगे, तो इसका मतलब आपका वाई कोऑर्डिनेट है कुछ ना कुछ, ठीक है। लेकिन मैं वर्टिकली मूव नहीं कर रहा हूँ, मैं खाली एक्स एक्सिस पे हूँ, इसलिए इसमें एक्स का कोऑर्डिनेट, वाई का कोऑर्डिनेट जीरो है, इसलिए एक्स एक्सिस की इक्वेशन होती है y इक्वल टू जीरो। और वाई एक्सिस की होती है एक्स इक्वल टू जीरो, इसमें हम एक्स का कोऑर्डिनेट इस तरह लेते हैं, अगर हम यहाँ जाएंगे तो x के लेफ्ट में जाते हैं ना, अगर यहाँ जाएंगे तो x के राइट में जाएंगे, तो अगर हम इस तरह मूव करेंगे तो कुछ ना कुछ तो x का होगा। लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ आपको माय डियर स्टूडेंट्स, ये जो यहाँ पे है मैं कहीं पे मूव नहीं कर रहा हूँ, इस पे मैं पॉइंट डाल रहा हूँ, इस पे मैं पॉइंट डाल रहा हूँ वाई एक्सिस पे, तो वाई एक्सिस पे एक्स का कोऑर्डिनेट एब्सेंट होता है, वो जीरो होता है। इसलिए यही वजह है कि एक्स एक्सिस को हम क्या मानते हैं my dear students, X axis की सॉरी वाई एक्सिस की इक्वेशन हम लेते हैं एक्स इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम देख लो ये हो गया क्लियर, एक्स एक्सिस ये इज अ स्ट्रेट लाइन, इसकी इक्वेशन हो गई, Y axis is a straight line, इसकी इक्वेशन हो गई, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अब मैं बताऊंगा आपको, अगर हम ये ज़रूरी नहीं इसी तरह इक्वेशन मिलेगी आपको लाइन की, हम डिफरेंट नेचर से इक्वेशन ऑफ लाइन ड्रा करेंगे। तो अगर हम एक लाइन ऐसे ड्रा करेंगे, ये भी एक स्ट्रेट लाइन है, so it is a linear equation two variable, ठीक है। अगर हम इस तरह से लाइन ड्रा करेंगे, it is also a linear equation in two variable. कोई भी लाइन ड्रा कर लो आप इस प्लेन पे, that is a linear equation in two variable, remember this thing. कोई भी लाइन ड्रा करेंगे दैट इज अ, चलो अगर हमने एक लाइन इस तरह ड्रा कर ली, ठीक है, अगर हमने एक लाइन इस तरह ड्रा कर ली, ये भी एक लीनियर इक्वेशन इन है, लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल आएगी। देखो मैं मान लो इसकी इक्वेशन जो जनरल इक्वेशन हम लेते हैं ना यूजुअली, जो मैंने बताया आपको a x plus b y plus c is equal to zero, ठीक है। एक कंसेप्ट मैं बताने जा रहा हूँ आपको, you have to remember that. ये कोई भी इक्वेशन है तो मान लो इसका ग्राफ इस तरह है, ठीक है, तो एक लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, तो देखो यहां से ये कट करती है एक्स एक्सिस को यहां से, ठीक है, और यहां से कट करता है किसको, वाई एक्सिस को, ठीक है। ये जो इतनी लाइन सेगमेंट है यहां से यहां तक, इसको बोलते हैं my dear students x intercept. X intercept, x intercept का मतलब हो गया इसमें इस लाइन ने एक्स एक्सिस में यहां से यहां तक कितना कट किया, ठीक है। और इसी तरह इस वाले को बोलते हैं, इस लाइन ने, इसी लाइन ने यहां से यहां तक वाई में कितना कट किया, इसको बोलेंगे वाई इंटरसेप्ट, वाई इंटरसेप्ट, ठीक है। तो एक्स इंटरसेप्ट हो गया, वाई इंटरसेप्ट हो गया, एक्स इंटरसेप्ट हो गया, ये लाइन, ये वाली लाइन एक्स एक्सिस में कितना काटती है ऑरिजिन से लेके वहां तक, और ये वाई इंटरसेप्ट हो गया ऑरिजिन से लेके उस पॉइंट तक जहां पे इसको कट करती है लाइन, उसको बोलते हैं वाई इंटरसेप्ट। ये एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट, ये कितना होगा अगर ये इसकी इक्वेशन है, ये कितना होगा। अब याद रख लेना, ये मैं शॉर्टकट बोलने जा रहा हूँ, आपको इसको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ये आप याद रख लेना। इसको हम क्या करते हैं, इसको हम बोलते हैं भाई ये है माइनस, सॉरी मैं पेन चेंज करूँगा पहले, देखो <clears throat> ये होता है माइनस ये वाला इंटरसेप्ट यहाँ से यहाँ तक, ये वाला इंटरसेप्ट होगा minus b upon, sorry minus c upon a, minus c upon a, ठीक है।
और ये वाला होगा minus c upon b, minus c upon b. तो यहाँ से यहाँ तक ये माइनस सी अपान बी और यहाँ से यहाँ तक ये माइनस सी अपान ए, ठीक है। इसको बोलते हैं एक्स वाला इंटरसेप्ट, इसको बोलते हैं वाई वाला इंटरसेप्ट, और ये इसी इक्वेशन से आ जाता है आपके पास, ठीक है। मैंने वो डिटेल में एक्सप्लेन किया ऊपर। तो <clears throat> क्या करना होता है एक्चुअली इंटरसेप्ट निकालने के लिए, अगर आपको बोलना है नहीं ये एक्स एक्सिस को कहाँ पे मिलती है, तो आप वाई को हटाओगे यहाँ से, वाई को यहाँ से हटा दिया, ठीक है। मैं चलो इस तरह बताने की कोशिश करूँगा आपको, यहाँ इस तरह हम इसको हटाएंगे। तो यहाँ से देख लो आप, मैंने एक्स वाला इंटरसेप्ट यहाँ पे देख लिया, मैंने माइनस सी अपान ए कर दिया और वाई इंटरसेप्ट यहाँ पे माइनस सी अपान बी कर दिया। ये कैसे निकालेंगे, ठीक है, यहाँ से मैं दिखाता हूँ आपको नीचे, फिर से एक बार हम ट्राई करेंगे कैसे निकालते हैं इंटरसेप्ट को। देखो अगर आपकी ये equation a x plus b y plus c is equal to zero, ये आपकी इक्वेशन है, तो क्या करना होता है, अगर आपको निकालना होता है एक्स इंटरसेप्ट, ये एक्स एक्सिस को कहाँ इंटरसेक्ट होगी लाइन, तो ये वाला कट करना होता है, इसको इस साइड लाएंगे ए एक्स तो plus c is equal to zero, x का वैल्यू निकालेंगे तो एक्स का वैल्यू आएगा सी, उस साइड आएगा राइट साइड में सी, और ये ए यहाँ से नीचे डिवाइड होगा, सी अपान ए आएगा इस तरह। तो इसी तरह वाई का निकालेंगे, वो सिमिलरली इसी तरह वो सी अपान बी आएगा, ठीक है। तो <clears throat> ये आपको याद रखना है, ठीक है। एक्स का इंटरसेप्ट होता है minus c upon a, y का इंटरसेप्ट होता है माइनस सी अपान बी, ठीक है। आगे आएंगे माय डियर स्टूडेंट्स, तो देख लो पहले मैंने यही लिखा था, एक लीनियर इक्वेशन क्या होती है, स्ट्रेट लाइन होती है, ठीक है, यहाँ से मैंने ड्रा किया, और <clears throat> नेक्स्ट मैंने लिखा है यहाँ पे equation of the form a x plus b y, a x plus b y represent straight line passing through the origin, ठीक है। अब ये इसका मतलब क्या हो गया, ये भाई आप याद रख लेना, अगर आपके इक्वेशन में कांस्टेंट गायब है लाइक दिस, अगर आपकी इक्वेशन में कांस्टेंट ही नहीं है, कांस्टेंट गायब इस तरह होगी इक्वेशन, मान लो two x plus three y, तो वो कांस्टेंट फोर सी होता है ना, सी इसको हम वहाँ पे लिखते हैं ना a x plus i c होते हैं ना equation general a x plus b y plus c लिखता हूँ मैं अक्सर, इज इक्वल टू जीरो, ठीक है। ये सी वाला गायब है, कांस्टेंट यहाँ पे है ही नहीं कुछ, तो ऐसी इक्वेशन अगर ये एक्स एक्सिस है वाई एक्सिस है, तो ऐसी इक्वेशन ऑरिजिन में पास होगी इस तरह। तो ये आप याद रख लेना, कोई भी इक्वेशन जो ऑरिजिन में पास होगी, ऑरिजिन से, ऑरिजिन के थ्रू पास होगी, वो उसमें आपको ये याद रखना हो पड़ेगा, सारी ऑरिजिन में मान लें ये भी ऑरिजिन के थ्रू होगी, ये भी ऑरिजिन, तो उसमें आपको ये एज्यूम करना होगा भाई कांस्टेंट गायब है। So you have to remember one thing, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछेगा, अगर <clears throat> क्या क्वेश्चन पूछेगा, नहीं भाई ये एक लाइन है, ये ऑरिजिन में पास होती है, अब इसको बताओ इसमें क्या प्रॉपर्टी होगी, इसमें यही प्रॉपर्टी होगी, इसमें ये कांस्टेंट सी जीरो होगा, ठीक है, इसमें ये कांस्टेंट क्या होगा भाई, ये जीरो होगा, यहाँ पे मैंने लिखा है, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ से मैंने क्या लिखा है, equation of x axis and y axis, वो मैंने नीचे एक्सप्लेन किया। एक्स एक्सिस की इक्वेशन होती है y equal zero and y axis की होती है एक्स इक्वल टू जीरो। और दो लाइन्स मैंने, एक को बोलते हैं वर्टिकल लाइन, दूसरे को बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन।
ये मैं बताने की कोशिश करूंगा। हॉरिजॉन्टल लाइन वर्टिकल लाइन, यहाँ से देख लो आप, ये वाली ऑरिजिन में, ऑरिजिन के थ्रू पास होती है, इसकी इक्वेशन यहाँ से मैंने ली है। ये जनरल इक्वेशन है क्योंकि ये ऑरिजिन में पास नहीं होती, इसके इंटरसेप्ट है, ये वाला एक्स इंटरसेप्ट हो गया, ये वाला वाई इंटरसेप्ट हो गया। यहाँ से मैंने इनको डिफाइन किया जो मैं नीचे बता रहा था आपको। एक्स इंटरसेप्ट होता है minus c upon a equal to zero, यहाँ जीरो सी अपान ए। देखो ये मैंने क्यों लिखा, देखो ये actually coordinates of a point होते हैं। कोऑर्डिनेट मैंने इस तरह लिखा ना, ये कोऑर्डिनेट्स ऑफ ए पॉइंट होते हैं। कोऑर्डिनेट्स एक पॉइंट्स एक पॉइंट के दो कोऑर्डिनेट होंगे प्लेन में, एक्स एंड वाई। तो सबसे पहले हम एक्स का कोऑर्डिनेट लेते हैं, तो पहला जो भी होगा ना, यहाँ पे मैंने जीरो लिखा, तो पहला एक्स का कोऑर्डिनेट होगा, दूसरा वाई का कोऑर्डिनेट होता है, ठीक है, बात समझना मेरी, पहला एक्स का कोऑर्डिनेट होता है, दूसरा वाई का कोऑर्डिनेट होता है, ठीक है। यहाँ से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो अगर आप कहीं पे भी एक पॉइंट ले लो, यहाँ से ये ये एक पॉइंट लिया आपने, तो एक्स कामा वाई इसके कोऑर्डिनेट अगर हम मान लेंगे, तो भाई साहब ये पहला कोऑर्डिनेट एक्स का होगा। अगर इसके मान लो मैंने minus two upon minus two comma minus three रख लिया फॉर टाइम भी, या प्लस थ्री रख लिया, तो ये माइनस टू होता है एक्स का कोऑर्डिनेट, ये होता है वाई का कोऑर्डिनेट। तो एक पॉइंट के दो कोऑर्डिनेट होंगे, तो पहला वाला होता है एक्स का कोऑर्डिनेट, दूसरा वाला होता है वाई का कोऑर्डिनेट। एक्स का कोऑर्डिनेट हो गया ये पॉइंट जो यहाँ पे है, ये पॉइंट जो यहाँ पे है, ये यहाँ से कितना दूर है, एक्स एक्सिस से यहाँ से कितना दूर है, एक्स, इस डिस्टेंस को बोलते हैं एक्स कोऑर्डिनेट। और इस डिस्टेंस को बोलते हैं, ये डिस्टेंस जो होती है ना हॉरिजॉन्टल, इसको एक्स कोऑर्डिनेट बोलते हैं, ये डिस्टेंस हो, जो होती है इसको वाई कोऑर्डिनेट बोलते हैं। ये हमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आगे पढ़ना होगा शायद, तो फिलहाल इतना आप याद रख लेना। एक्स कोऑर्डिनेट होता है, पहला जो होता है कोऑर्डिनेट वो एक्स का होता है, दूसरा जो होता है वो वाई का होता है। एक्स कोऑर्डिनेट हो गया हम हॉरिजॉन्टली कितना दूर जा रहे हैं ऑरिजिन से या वाई एक्सिस से, वाई कोऑर्डिनेट हो गया वर्टिकली हाइट कितनी है हमारी पॉइंट की, ठीक है, from x axis. You have to remember this thing. एक और चीज़ मैंने आपको अभी बताया, वर्टिकल लाइंस जो होती है, वर्टिकल लाइंस की एक अपनी पहचान होती है, अपनी इक्वेशंस होती है, ठीक है, वो मैं बताने की कोशिश करूंगा। ये मान लो ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस मैंने प्लेन कार्ड, इसको कार्टेशियन प्लेन भी बोलते हैं। वर्टिकल, ये ऑरिजिन है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है यहाँ से, ठीक है। वर्टिकल लाइन होती है एक ऐसी लाइन जो हम डालेंगे पैरेलल टू वाई एक्सिस, ये ऐसी एक वर्टिकल लाइन है। तो ये भी एक लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल है, और ऐसी लीनियर, इनको स्पेशल लीनियर इक्वेशंस बोलते हैं। इसकी इक्वेशन ये किसको पैरेलल है, ये पैरेलल वाई एक्सिस को है माय डियर, ये पैरेलल किसको है, वाई एक्सिस को पैरेलल है। तो जब वाई एक्सिस को पैरेलल कोई लाइन आएगी तो इसकी इक्वेशन होती है x is equal to constant, x equal to c लेंगे हम, एक्स इक्वल टू क्यों कांस्टेंट होगा, देखो हमारा एक्चुअली यहाँ से यहाँ तक होता है एक्स कोऑर्डिनेट, यहाँ से ये ऑलवेज सेम रहेगा इस लाइन पे, ये एक्स कोऑर्डिनेट ये ऑलवेज सेम रहेगा, ठीक है। तो इसलिए जो वर्टिकल लाइन्स होगी ये constant x equal to c, यानी x is equal to constant, x coordinate constant रहेगा, वाई वेरी, इसलिए आपको ये याद रखना है x is equal to c, ये जरूरी है एक्स को एक्स इक्वल टू, मैंने अगर मैंने लिखा एक्स इक्वल टू फोर, तो ये पॉजिटिव साइड में आएगा, फोर एक्स का पॉजिटिव इस साइड है तो ये ऐसे लाइन आएगी फोर पे, यहाँ पे यहाँ पे फोर होगा तो फोर पे मैंने एक लाइन ड्रा कर ली वर्टिकली, एक्स इक्वल फोर है। अगर x equal to minus three आ गया माय डियर, तो ये राइट लेफ्ट साइड में आएगी, मान लो यहाँ इधर ये यहाँ पे माइनस थ्री है तो ये वर्टिकल लाइन आएगी x equal to minus three. Similarly जो हॉरिजॉन्टल लाइन्स होती है, हॉरिजॉन्टल लाइन्स हॉरिजॉन्टल लाइन्स होगी अब जो एक्स एक्सिस को पैरेलल आएगी ऐसे, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। अब लेंगे हम एक लाइन ड्रा करेंगे, ये एक लाइन डाल दी मैंने, इट्स कॉल्ड हॉरिजॉन्टल लाइन। इसकी इक्वेशन होगी y is equal to constant. अब ये ऊपर वाली साइड पे है तो पॉजिटिव होगा, तो इसकी इक्वेशन कुछ ऐसे हो सकती है y is equal to two. ये y को, ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस है क्योंकि इस पे y कांस्टेंट होगा, ठीक है। हाइट ये y वाला कांस्टेंट होता है, वर्टिकल डिस्टेंस सेम रहेगी तो y वाला कांस्टेंट, y का कोऑर्डिनेट कांस्टेंट रहेगा इस पे माय डियर स्टूडेंट्स, इसलिए इसको बोलते हैं y is constant. अब सिंपल आप ये याद रख लोगे, जो भी लाइन x एक्सिस को पैरेलल होगी उसमें y कांस्टेंट होगा, y is equal to c। x का पता नहीं होता, x वेरी होता है, इसलिए मैंने लिखा यहाँ पे y is equal to two, ठीक है। और यहाँ पे हम नीचे भी ला सकते हैं इसको, y is equal to, यहाँ पे नीचे होगी माइनस, ठीक है, y is equal to minus two. अब देख लो, अब मैंने खाली उसमें एक जो पहले इक्वेशन लिखी उसमें खाली मैंने एक वेरिएबल डाल दिया x का, एक मैंने खाली डाल दिया, यहाँ पे मैंने खाली y का डाल दिया। अब सोच रहे होंगे सर हम पढ़ रहे हैं लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, यहाँ पे तो एक ही वेरिएबल है, दूसरा कहाँ हो रहा है, दूसरा कहाँ जा रहा है, दूसरा है ही नहीं। हम लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, आपने सर बताया linear equation two variable straight line होती है, तो क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो एक्चुअली कुछ इस तरह हो रहा है my dear students, you have to remember this thing. जब हम बोलेंगे ना ऐसे y is equal to two, इसमें एक ही है, अभी आपको पता है ये y is equal to two किसको पैरेलल है, इट इज पैरेलल, इसको लिखते हैं पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस को पैरेलल है। जब y आएगा कांस्टेंट तो एक्स एक्सिस को पैरेलल है। तो इसमें x कहाँ है, इसमें देख लो, अगर इसमें x है ही नहीं तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं x इंटू ज़ीरो। तो ये अब आ गई equation in two variables x and y। अब खाली इसमें क्या है, यहाँ पे कोएफिशिएंट ज़ीरो है, अगर दोनों ज़ीरो होंगे, यहाँ पे कोएफिशिएंट ज़ीरो नहीं है, मैंने डेफिनेशन में लिखा a is not equal to zero, b is not equal, दोनों ज़ीरो नहीं होनी चाहिए, एक का कोई पंगा नहीं, एक हो सकता है। यहाँ पे देख लो ये वाला कोएफिशिएंट ज़ीरो है, तो इसलिए मैंने ये वेरिएबल इंट्रोड्यूस कर दिया। इसी तरह अगर आपका होगा x is equal to four, बोलेंगे सर ये कैसे लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल है, ये कैसे स्ट्रेट लाइन है, अभी आपको पता है, अभी मैंने बताया आपको x इक्वल फोर ये एक वर्टिकल लाइन होती है parallel to y axis, y axis को ये पैरेलल होगी, ठीक है। तो इसमें क्या करेंगे हम, ये x लिख लिया, हम इसको y के साथ कोएफिशिएंट जोड़ेंगे zero, zero y is equal to four. अब इसमें सारे आ गए, कांस्टेंट y का भी आ गया, x का भी। तो इस तरह से हम <laughs> इनको ट्रीट करते हैं फिर as a linear equation in two variables, ठीक है। I hope this clear now. यहाँ से ग्राफ में मैंने सारा कुछ यहाँ पे लिखा, जो मैंने नीचे आपको एक्सप्लेन किया ना, वो सारा मैंने यहाँ पे लिखा है। <coughs> X intercept x is equal to c represent straight line parallel to y axis, y is equal to c represent straight line parallel to x axis, ठीक है। इसको हॉरिजॉन्टल लाइन बोलते हैं, उसको वर्टिकल लाइन बोलते हैं। तो अब हम आएंगे सॉल्यूशन पे। एक स्ट्रेट लाइन जो मैं बोल रहा हूँ आपको, यहाँ linear equation one and same thing, linear equation two variable बोलेंगे या हम बोलेंगे स्ट्रेट लाइन बोलेंगे, तो ये एक ही बात हो गई। लीनियर इक्वेशन, जो इस लीनियर इक्वेशन का सॉल्यूशन होता है वो एक्चुअली क्या होता है, ठीक है, ज़रा हम देखते हैं। मैंने डेफिनेशन में लिखा है a solution of a linear equation ax plus by plus c is equal to 0 is that value of x and y which satisfies it, जो इसको सेटिस्फाई करता है, जो इसको सेटिस्फाई करता है, ठीक है। तो सेटिस्फाई करता है, इसका मतलब क्या हो गया है मैं बताऊंगा आपको। Geometrically equation first is a straight line, ये इसका मैंने नाम लिखा है, ये जो है ना यहाँ पे इक्वेशन इज, इसका नाम लिखा है मैंने, कोई इक्वेशन है इसका नाम फर्स्ट फर्स्ट रख लिया मैंने यहाँ पे एक्स प्लस बी वाई। ये एक स्ट्रेट लाइन होती है, आपको मालूम है, मैं बताया मैंने, ज्योमेट्रिकली एक linear equation two variables line होती है and every point on the line is its solution. ये है ना बात, क्या बोल रहा हूं मैं, every point on the line, क्योंकि पहले सॉल्यूशन अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे फिर बाद में इस पे आते हैं, ठीक है। सॉल्यूशन क्या होता है एक्चुअली लाइन का, देख लो सॉल्यूशन किसको बोलते हैं। अगर मैं बोलूंगा आपको भाई x plus y is equal to six, ये एक एक ही स्ट्रेट लाइन है, एक ही लीनियर इक्वेशन है। जब भी आप एक लीनियर इक्वेशन में आप खुद बताओगे कितने सॉल्यूशंस हो सकते हैं इसके, ठीक है, बाद में बताएंगे वो ज्योमेट्रिकली हम इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। पहले मैं बोल रहा हूं आपको x प्लस वाई, यानी दो वेरिएबल्स है आपके पास, कुछ दो नंबर्स होंगे, क्योंकि x एंड y जो हम अभी रियल नंबर रियल वर्ल्ड में है, रियल नंबर्स सिस्टम में है, तो दो नंबर्स को आप सम कर रहे हो, कितना आ रहा है, छः आ रहा है। तो क्या क्या वैल्यू हो सकता है x का, तो भाई ये सिंपल सी बात है, x का आप वैल्यू वन लेंगे, y का फाइव लेंगे, तो फाइव प्लस वन आ गया सिक्स। ये ज़रूर नहीं कोई बोलेगा सर नहीं नहीं हम टू लेंगे x का वैल्यू तो y का फोर आएगा उस टाइम। कोई बोलेगा सर नहीं x का हम लेंगे सर थ्री तो y का थ्री आएगा। देखो मैंने लिखा था उधर सेटिस्फाइज, सेटिस्फाइज का मतलब हो गया अगर आप ये x यहाँ पे लिखोगे वन और ये फाइव यहाँ पे लिखोगे, तो मान लो हमने लिख लिया यहाँ पे वन, यहाँ पे लिखा फाइव, वन प्लस फाइव क्या हो गया सिक्स, यहाँ पे भी क्या है सिक्स, इसको बोलते हैं सेटिस्फाइज। तो बैलेंस हो गई, ये जो राइट साइड है और लेफ्ट साइड है ये सेम आ गया, आना भी चाहिए, इक्वेशन है ना। तो इसी को बोलते हैं हम, ये एक ऐसा वैल्यू होता है x का और y का एक ऐसा वैल्यू होता है जो हम यहाँ पे अगर x के बदले डाल दिया, फिर यहाँ पे हमने y के बदले डाल दिया, तो ये इसको सेटिस्फाई करता है। सेटिस्फाई का मतलब है इसको RHS के बराबर बनाता है, RHS राइट साइड के बराबर बनाता है लेफ्ट हैंड साइड को। इसी तरह अगर हम x का वैल्यू टू डालेंगे माय डियर, तो डाल दिया टू, अगर y का फोर डाल, y का वैल्यू फोर डाल दिया तो डाल दिया फोर, तो कितना आया माय डियर स्टूडेंट सिक्स आ गया। ये लेफ्ट साइड आ गया LHS, ये क्या आ गया RHS कितना है R H S six है, तो left side is equal to right side. तो ऐसा होना भी चाहिए, जब भी left side are right side के बराबर आएगा तो हमने क्या क्या वैल्यू डाले थे, हमने दो डाल दिया था, हमने y का वैल्यू फोर डाल दिया था, तो यहाँ हम बोलते हैं ये सोल्यूशन है। तो सोल्यूशन इसका ये है x equal to y equal to four, ये वाला भी है सोल्यूशन, ये वाला भी सोल्यूशन है, इसके और भी सोल्यूशन होंगे। अब आप बोलोगे सर कितने सोल्यूशंस हो सकते हैं, ठीक है, अब मैं बताऊंगा आपको भाई। ये I hope कि सॉल्यूशन क्लियर हो गया होगा आपको। सॉल्यूशन एक वैल्यू होता है x एंड y का, दोनों का x एंड y का वैल्यू होता है, जो इसमें हम डालते हैं तो इसको ये एक साइड के बराबर बनाती है, राइट साइड के बराबर बनाती है, एक ऐसा वैल्यू जिसको सेटिस्फाई करता है, ठीक है। तो मैंने कुछ ऐसे ही लिखा था यहाँ पे विच सेटिस्फाइज इट. सेटिस्फाइज का मतलब अब आपके पास हो है ज्योमेट्रिकली, देखो स्ट्रेट लाइन एक आपको पता है ज्योमेट्रिकली स्ट्रेट लाइन होती है, एक लीनियर इक्वेशन स्ट्रेट लाइन होती है। तो कोई भी पॉइंट अगर ये देख लो, कोई भी पॉइंट ले लो आप यहां से, अगर ये कार्टेशियन प्लेन है, ये एक लाइन है, क्योंकि ये इक्वेशन है होती है ना स्ट्रेट लाइन, ये लीनियर इक्वेशन है x plus b y plus c is equal to zero. तो ये एक लाइन है, एक लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल है। इस पे कितने पॉइंट होंगे, ये लाइन कितने पॉइंट्स की बनी है, ये लाइन इनफाइनाइट पॉइंट्स की बनी है, इनफाइनाइट पॉइंट्स, इनफाइनाइट पॉइंट्स की बनी है, ठीक है। <clears throat> थोड़ी सी एडजस्टमेंट नहीं हो रही, you have to assume it, जो मैं पॉइंट में ड्रा कर रहा हूँ ना वो इसी लाइन पे है, ठीक है। तो ये लाइन कितने पॉइंट्स की बनी है, infinite number of points. So remember one thing, जितने कोई भी पॉइंट इस लाइन का अगर हम लेंगे, इस लाइन पे जो भी पॉइंट लेंगे आप, वो सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन है। यहां से ले लिया पॉइंट, ये सॉल्यूशन है इसी लाइन का, इस स्ट्रेट लाइन का, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है। यहां से ले लिया पॉइंट, ये इसका सॉल्यूशन है। तो कितने पॉइंट्स है इस लाइन पे, इस लाइन पे इन्फिनाइट पॉइंट्स है, तो इस इक्वेशन के कितने सॉल्यूशंस होंगे, इन्फिनाइट सॉल्यूशन होंगे। बात समझ आई मेरी? तो एक इक्वेशन, एक इक्वेशन की बात कर रहा हूं मैं, खाली एक इक्वेशन की, जिस तरह आपने अभी लिखी थी x plus y is equal to six, एक ही इक्वेशन है, एक इक्वेशन के कितने सॉल्यूशंस होंगे, आपको आंखें बंद करके ये कहना है, गारंटी के, श्योरिटी के साथ ये कहना है, अगर कहीं भी आप ऑब्जेक्टिव मिले आपको देखना कहीं पे इन्फिनाइट है, है तो उसका वही आंसर है, अदरवाइज नन ऑफ the above. तो एक इक्वेशन की बात, रिमेंबर वन थिंग, खाली एक इक्वेशन होगी, दो नहीं होंगे, तीन नहीं होंगे, बात हो रही है एक इक्वेशन की। एक इक्वेशन होगी लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल, इसके कितने सॉल्यूशंस है, इन्फिनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस, एक दो आप निकाल, जब इसके लातेदार सॉल्यूशन है आप एक दो निकाल सकते हो। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि एक एक का सोल्यूशन दूसरे के सोल्यूशन के साथ मैच होगा, नॉट नेसेसरी, ठीक है, क्योंकि इन्फिनाइट सोल्यूशन है। तो अब आपको ये क्लियर है सोल्यूशन होता क्या है। एक्चुअली सोल्यूशन होता है इस लाइन पे कितने पॉइंट्स है, इन्फिनाइट है, हर एक पॉइंट इसका सोल्यूशन है, ठीक है। एक सोल्यूशन मैंने ऊपर कर दिया था एक इक्वेशन का, अब यहाँ से मैंने एक इक्वेशन निकाल ली three x plus four y तो यहाँ पे लिखा है मैंने दस equation first has infinite many solutions, ये आप आपको क्लियर है क्यों इसके इन्फिनाइट सॉल्यूशन होते हैं माय डियर स्टूडेंट्स। क्यों होते हैं? क्योंकि एक सॉल्यूशन एक पॉइंट होता है, so there are infinite points, so there are infinite many solutions to an linear equation two variables. तो ये यहाँ पे एक इक्वेशन दी है मैंने three x plus four y plus twelve is equal to zero. तो इसको हम ग्राफ डालने की कोशिश करेंगे, कैसे ग्राफ ड्रा करते हैं हम, ठीक है। चलो अगर यहीं से अंडरस्टैंड हो गया तो यहीं से करते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कार्टेशियन प्लेन ड्रा किया है, x axis y axis. Cartesian plane का मतलब हो गया एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बनाई है मैंने यहाँ पे। तो इक्वेशन कुछ इस तरह से है, three x plus four y plus, ये देख लो जब भी हम इक्वेशन लिखते हैं हम लिखते हैं ए एक्स प्लस लिखते हैं बी वाई प्लस लिखते हैं c is equal to zero, यही लिखते हैं ना। तो x के लेफ्ट में जो होता है इसको बोलते हैं a, remember for convenience from the standard representation. ये जो y का e है आप पे कोएफिशिएंट है, ये b है, और तीसरा जो बचा बेचारा उसको कांस्टेंट बोलते हैं, c बोलते हैं। अब यहाँ पे देख लो, ये इसका a यहाँ पे थ्री है, b कितना है फोर है, c कितना है ट्वेल्व है। अभी मैंने आपको एक शॉर्टकट बोल दिया था, x एक्सिस को ये लाइन कहाँ पे मिलेगी, x एक्सिस को लाइन मिलती है c upon a, x axis को ये मिलती है, x एक्सिस की बात हो रही है। Y एक्सिस को कहाँ पे मिलेगी, y एक्सिस को मिलेगी by minus c upon b. ये शॉर्टकट मैंने बोला था आपको, ये याद रखना, लेकिन उसको मैं यानी डिटेल से यहाँ पे किया है। देखो हमें निकालना है, पुट मैंने क्या किया, x इक्वल टू ज़ीरो, इसमें x का वैल्यू ज़ीरो डाल दिया, ये x का वैल्यू यहाँ ज़ीरो डाल दिया तो ये ख़त्म, वहाँ पे बचा four y, put x equal to zero, फिर मैंने यहाँ पे लिखा y equal to three, y equal to three. अगर हमने यहाँ पे फिर y का वैल्यू थ्री डाल दिया, देखो क्या होगा, लेफ्ट साइड को थ्री एक्स, एक्स के बदले zero, three zero, four y, four y के बदले मैंने डाल दिया माइनस थ्री, ये एक्चुअली माइनस थ्री है यहाँ पे, three zero ज़ार zero, four three ज़ार twelve, minus twelve, minus twelve और प्लस ट्वेल्व हो गया जीरो, ये जीरो के बराबर आ गया, तो ये आर एच एस के बराबर आ गया। जब भी कोई वैल्यू एक्स का और वाई का इस इक्वेशन को बैलेंस करेगा, लेफ्ट साइड को राइट साइड के बराबर बनेगा, ये इसका सोल्यूशन है। तो इसका एक सोल्यूशन है जीरो कामा माइनस थ्री, और इस सोल्यूशन को मैंने जब हम जीरो लेंगे, ये आप याद रख लेना, ये एक अहम पॉइंट है, it's a intersection with y axis, क्योंकि ये देख लो x का जीरो होगा तो ये पॉइंट वाई एक्सिस पे होगा, y का कितना है माइनस थ्री, इसको मैंने शॉर्टकट से इस तरह निकाला है zero upon minus c by b, ठीक है। चलो हम इसको यहाँ से क्लियर करने की कोशिश करेंगे, यहाँ से three x plus four y twelve, ये कुछ तरह कुछ इस तरह है, three x plus four y is equal to twelve, देखो भाई, जब आपको एक्स एक्सिस के साथ इंटरसेक्शन निकालनी हो, एक्स एक्सिस को कहाँ पे मिलती है, अभी मैंने आपको बताया था एक्स एक्सिस को कहाँ मिलता है, ये एक्स एक्सिस को मिलता है भाई माइनस इस, वो सोल्यूशन डिफरेंट है, हम इंटरसेक्शन बोलते हैं कहाँ पे एक्स एक्सिस को मिलेगा। एक्स एक्सिस को भाई मिलेगा ये minus c upon a is equal to zero. ये ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी, ये उस साइड ट्वेल्व है, तो अगर इसको यहाँ पे प्लस डालेंगे, क्योंकि स्टैंडर्ड में मैंने सी इस तरह इस साइड लिखा है, तो इसको ज़ीरो मानेंगे यहाँ पे, तो ये आपका सी है, ठीक है। मैंने इस साइड कांस्टेंट लेके आया मैं यहाँ पे, क्योंकि स्टैंडर्ड इक्वेशन जब हम लिखते हैं तो मैंने वहाँ पे लिखा है x plus b plus c, ठीक है। तो ये मैंने वहाँ पे एक रिमार्क हाईलाइट में लिखा था ऊपर, minus c upon a is equal to zero, यहाँ पे ये एक्स एक्सिस को मिलेगी माइनस सी, अगर आप सी का वैल्यू देंगे माइनस फार्मूला क्या है सी ट्वेल्व है अपॉन ए थ्री है, तो ये ज़ीरो आ गया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ गया माइनस फोर अपॉन ज़ीरो, याद रख लेना। तो एक्स एक्सिस को कहाँ पे मिलता है, एक मिनट, एक्स एक्सिस को मिलता है by dear students minus four comma zero. तो सिमिलरली अगर वाई एक्सिस की बात करेंगे हम, वाई एक्सिस की बात करेंगे, वाई एक्सिस को कहाँ पे मिलेगा, तो वो वाई एक्सिस के लिए मैंने बोला था माई ज़ीरो पहले आता है, क्योंकि वाई एक्सिस पे एक्स ज़ीरो होता है और एक्स एक्सिस पे वाई ज़ीरो होता है। तो ये यहाँ पे मैंने लिखा था सी अपॉन बी। तो अगर ये सिंप्लीफाई करेंगे माय डियर आप ज़ीरो ऐसे लिखेंगे, माइनस फार्मूला का है सी ट्वेल्व है अपॉन बी, बी क्या है बी फोर है, यहाँ से देख लो बी फोर है, ठीक है, यहाँ से फोर है, तो फोर थ्री ज़ार हो गया ट्वेल्व। तो माय डियर स्टूडेंट्स ये ज़ीरो कमा माइनस थ्री आ गया। तो ये वाला पॉइंट जो निकला, ये लाइन कहाँ मिलती है, ये मिलती है ज़ीरो कमा माइनस थ्री पे वाई एक्सिस को, और माइनस फोर कमा ज़ीरो पे किसको मिलती है, वाई एक्सिस को। वही यहाँ पे मैंने लिखा है नीचे, देखो ये मिलती है minus zero minus four comma zero पे किसको, एक्स एक्सिस को, ये वाला पॉइंट, और ये मिलती है माइनस ज़ीरो कामा थ्री को वाई एक्सिस पे, ठीक है। तो माइनस ज़ीरो कामा ज़ीरो हो गया एक्स का ज़ीरो, तो माइनस थ्री हो गया, हम वाई का माइनस थ्री ले तो नीचे आएंगे, इसलिए मैंने नीचे लिखा क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव है इस साइड के। माइनस फोर कामा ज़ीरो हो गया, एक्स का माइनस फोर लेना है, वाई का ज़ीरो, तो ये वाई एक्स, एक्स एक्सिस पे आएगा, तो ये एक पॉइंट, ये एक पॉइंट, इनको ज्वाइन किया ना, इन दो को हम ज्वाइन करेंगे स्केल के साथ, तो ये एक लाइन आ गई। इस तरह ग्राफ हम ड्रा करते हैं लीनियर इक्वेशन का। तो ग्राफिकल ग्राफ से आपको लेना देना कुछ नहीं, मैंने फिर भी सोचा आपके कहीं काम आएगा, तो ये आप याद रखना, खाली ये चीज़ अहम है इसमें। इंटरसेक्शन कैसे निकालते हैं, ये वाला this important, zero comma minus c upon b, ये इंटरसेक्शन विथ वाई एक्सिस, और दूसरा यहाँ पे आप ये देख लेना, this is intersection with x axis. X axis को कहाँ पे मिलेगा, वाई एक्सिस को कहाँ पे मिलेगा, ये भी एक सोल्यूशन है इसका, ये भी एक सोल्यूशन है। यहाँ पे मैंने लिखा फिर से x equal to minus eight, y equal to three. अगर हम एक्स के बदले लिखेंगे माइनस एट, ये देख लो three into minus eight minus twenty four हो गया, प्लस फोर वाई, वाई का वैल्यू मैंने थ्री दिया, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, फिर है प्लस ट्वेल्व। तो जब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये ट्वेल्व आ गया, ये ट्वेल्व आ गया, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी फोर, ये माइनस ट्वेंटी फोर है यहाँ पे, minus twenty four plus twenty four काट तो जीरो आ गया। तो इस वैल्यू ने x equal to minus eight और x y equal to plus three, इसने भी इसको सेटिस्फाई किया, ये भी एक सोल्यूशन है। तो इस यहाँ पे मैं तीन सोल्यूशन दिखा रहा हूँ, लेकिन मैंने बोला है आपको एक लाइन या एक स्ट्रेट लाइन के कितने सोल्यूशन होते हैं, एक लीनियर इक्वेशन की वन टू वेरिएबल जो होती है उसमें इन्फिनाइट सोल्यूशंस होते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ हम इस टॉपिक को कंक्लूड करते हैं। अब आपने यहाँ से क्या सीखा, शॉर्टकट हाईलाइट्स में बताऊंगा आपको। हमने ये सीखा जो linear equation in two variable होती है वो एक स्ट्रेट लाइन होती है, ठीक है। तो स्ट्रेट लाइन बहुत सारी किस्म की होती है। पहले एक्स एक्सिस एक स्ट्रेट लाइन है, उसकी equation y equal to zero. फिर मैंने लिया था भाई वाई एक्सिस को लिया था मैंने, वाई एक्सिस वाई एक्सिस एक इक्वेशन है, वाई एक्सिस एक स्ट्रेट लाइन, उसकी equation x equal to zero. फिर मैंने एक लाइन ड्रा कर ली, यहाँ से कोई भी लाइन ड्रा करेंगे उसमें इंटरसेप्ट्स निकाल निकालने पड़ते हैं। इंटरसेप्ट्स कैसे निकालते हैं वो मैंने बताया, minus c upon a and minus c upon b. तो एक लाइन इस तरह भी हो सकती है जो ऑरिजिन में थ्रू ऑरिजिन के थ्रू होगी। तो ऐसी इक्वेशंस में क्या प्रॉपर्टीज होती है वो उनमें कांस्टेंट जीरो आ जाता है। तो वर्टिकल लाइन्स मैंने आपको बताई, वर्टिकल लाइन जो होती है ना वो वाई एक्सिस को पैरेलल होगी, उनमें x is equal to constant होगा, और हॉरिजॉन्टल लाइन्स होगी जो एक्स एक्सिस को पैरेलल होगी तो उनमें वाई कांस्टेंट होगा। तो फिर मैंने आपको बताया सोल्यूशन, सोल्यूशन सेटिस्फाई करता है, तो एक लाइन के कितने सोल्यूशन होंगे, इन्फिनाइट सोल्यूशन होते हैं एक लाइन के। कितने पॉइंट्स होते हैं लाइन की, इन्फिनाइट मनी पॉइंट्स होते हैं लाइन पे, तो इन्फिनाइट मनी सोल्यूशन होंगे लाइन के। तो ये नट नट शल में इतना मैंने पढ़ाया आपको, ठीक है। थैंक्स, आई होप कि आपने अच्छे से समझा होगा। थैंक्स।